सब्सक्राइब कीजिए सक्सेस मंत्रा एजुकेशन चैनल को और बैल आइकन को दबाईए लेटिस्ट एजुकेशन वीडियोज सबसे पहले देखने के लिए वेल्कम टू सक्सेस मंत्रा एजुकेशन मेरा नाम है राज़िश कुमार और सब्सक्राइब सब्सक्राइब का हमारी फ्री वीडियो कोचिंग क्लासीज में जो आज का वीडियो का टॉपिक है इसमें हम शुरू कर रहे हैं जो आपका CHSL का एक्जाम है 2017 का उसके फॉर्म जो है भरने शुरू हो गए हैं लगबग आपकी 32 सो कुछ वेकेंसी बता रहे हैं तो इसके लिए मैं आपके लिए GS portion के लिए important question लेकर आया हूँ जो आपके एक्जाम में आपको काफी help करेंगे और SSC CHSL से जिड़ो है जितने भी GS के important question है जो आप चाहते हैं वह आप में को comment box में लिख दीजिए ताकि मैं वही वीडियो लेकर आऊं जो आपके लिए important हो और आप जो ज़ादे सज़ादे recommend करेंगे वो वीडियो मैं आपके लिए उस topic पर लेकर आऊंगा तो चलिए इस वीडियो को हम आगे बढ़ाते हैं सबसे पहला question हम यहाँ पर देखते हैं कि kidney stone are composed of देखें एक बात और मैं आपको यहाँ पर बताना चाहूँगा कि जितनी भी मैंने JS की वीडियो डाली हुई है SSC CGL के लिए या जितनी math की वीडियो डाली है या जितनी मैंने English की वीडियो डाली है वो सारी की सारी आपके लिए SSC CHSL के लिए most important है यह आप प्रिवी सियर्स के paper उठा के देखोगे अब 2016 का ही paper ले लिजिए और हमने जो JS क यह प्रशन डिस्कस किये है SSC CGL वाली वीडियो में उनसे काफी प्रशन पुछे गए हैं तो मैं आपको recommend करूँगा कि सारी वीडियो देखे आप यह मैं सुचे कि SSC CGL टायर 1 या टायर 2 लिखा हुआ है यह हमें नहीं देखनी नहीं अगर उस पर SSC लिखा हुआ है तो आ इदनी स्टोन होता है वो composition होता है किसका calcium oxalate का option A है इसका right answer next है आपका which of the following is a new is not true about angiosperms ठीक है angiosperms कौन सो होते हैं वह प्लांट जिनके seeds क्या होते हैं धके हुए होते हैं ठीक है उन्हें हम angiosperms बोलते हैं तो angiosperms are vascular seed plant in which the ovule egg जो होता है वो fertilize होता है और develop होता है किसके अंदर seed के ही अंदर, beach के ही अंदर तो यहाँ पर जो property match नहीं करती है angiosperms से वो है कि dominant phase is gametophyte तो यहाँ पर option A है इसका right answer all of the following are excretory waste product of animal except तो आपको बताने है कि निमलिक्त में से कौन सा जो है waste product नहीं होता है animal के अंदर of course आप सभी को पता होगा carbohydrates, carbohydrates जो है waste product नहीं होता है animals के अंदर carbohydrates हमारी energy का source होता है body को carbohydrates चाहिए काम करने के लिए carbohydrates से एक दो प्रशन और जुड़े हुए आपसे पूछे गए थे जैसे कि आपको carbohydrates के मैंने बताया था types मैं यह discuss कर चुक हूँ सारे के सारे आपके साथ previous वीडियो में यहाँ पर हम revise कर लेते हैं जैसे carbohydrates के type की बात करूँ तो monosaccharide, diaccharide और polysaccharide ठीक है तो monosaccharide में आपसे इसे पूछ लिया जाता है कि monosaccharide के example कूँ सा है glucose, fructose और galactose आपको एक्जाम में fructose दे दिया जाता है और आपसे पूछ लिया जाता है monosaccharide है, diaccharide है, polysaccharide है, maltose है, lactose है, sucrose है और polysaccharide है, starch, fibers और glycogen ठीक है, और आपसे ये भी पूछ लिया जाता है, इसके अंदर ratio, hydrogen और oxygen का, carbohydrates के अंदर यहाँ पे दिखिए जो hydrogen और oxygen atom का ratio होता है, वो होता है, two ratio, one next है आपका, RNA is a polymeric molecule, what does RNA stand for? RNA की full form आपसे पूछ रहा है, RNA की full form क्या होती है, ribonucleic acid ये एक nucleic acid होता है, जो present होता है किसके अंदर, all living cells के अंदर और ये एक messenger, as a messenger act करता है, किसके बीच में, जो DNA होता है ठीक है, DNA जो instruction carry करता है किस चीज की controlling of, synthesis of protein कुछ ऐसे virus भी होते हैं, जिसके अंदर RNA, RNA genetic information रखता है की बजाए, DNA के, ठीक है, यहाँ पर आपका option 2 है, इसका right answer ribonucleic acid the common name of dichloro-methane is, dichloro-methane is, so dichloro-methane का common name है, वो है, freon, option 2 है, इसका right answer, इससे जोड़ा एक और question, जहां तक ध्यान में आ रहा है, हमने discuss किया हुआ है, कि ozone depletion में, ozone का पतला हो जाना, ठीक है, उसमें भी कौन से नाम पूछा गया था, आपको option दे रहे रहे हैं, आपने इस question बढ़ भी रखा होगा, उसका भी answer आपका दाइफ्लोरो मिथेन, ठीक है, नेक्स्ट है, आपका dash performs tasks such as inserting, updating or deleting data occurrence, दीखें, जो data manipulation language होती है, जिसे हम dml भी बोलते हैं, ठीक है, जिसे के लिए computer programming language आप इसे बोल सकते हो, की तरह होती है, जिसका काम होता है, जो आपका data base होता है, उसके अंदर data को select करना, insert करना, delete करना, वो data को update करना, so option 2 है, इसका right answer, data manipulation language, रजम नामा is a Persian translation of, रजम नामा किसका Persian translation है, या आपको बताना है, रजम नामा जो Persian translation है, वो है महाभारत का, रजम नामा का मतलब होता है, आपका, यहाँ पर देखें, रजम means होता है war, और नामा means होता है, टेल और epic, ठीक है, और यह किसके time में इसको translate किया गया था, अकबर के time में, ठीक है, और जो इसका पहला volume translation थी, वो ही थी 1582 में, अकबर ने मक्तब खाना बनवाया था, कहाँ पर, फतेफूर सिकरी में, जिसमें उन्होंने कई विद्वानों को रखा था, जो सस्क्रीत literature थे famous जैसे की, रजत तरंगनी, रमाएना, माभारता, इनके translation करने के लिए रखे थे, यहाँ पर option, one है इसका right answer, goods whose demand is proportional to price or called, देखिए, ऐसी वस्तुएं, जिनका demand जो होती है, proportional होती है, किसके price के, उन्हें हम क्या बोलते हैं, webland goods, webland goods कैसी होती हैं, मैं आपको बता देता हूँ, देखिए, कुछ ऐसी वस्तुएं होती हैं, जिने लोग अपनी success का symbol मानते हैं, जिने अपनी लिए status मानते हैं, और इस type के वस्तुएं होती है, वो चाहे कितनी भी महंगी हों, चाहे उनका कितना भी price क्योंन हो जाए, तो जितना उनका price increase होगा, उतने उनकी demand पड़ेगी, जैसे आप, for example, आप iPhone X को ले लीजिए, ठीक है, अब iPhone X से ज़्यादा feature आपको, उससे दो-तिन गुना कम phone में भी मिल जाएंगे आपको, लेकिन iPhone को लोग क्या मालते हैं, एक status symbol मानते हैं, तो iPhone की जितना price increase होता है, उसकी demand भी बढ़ती है, ठीक है, जैसे आप Rolex की घड़ी ले लीजिए, तो ये सारी क्या है, webland goods है, next है आपकी, Simplipal Tiger Reserve is in which state, Simplipal Tiger Reserve, इंडिया के अंदर almost 50 Tiger Reserve हैं, तो उनमें से आपको प्रेशन पूछ लिया जाता है, और एक चीज और आप ध्यान रखना, मैं आपको बता देता हूँ, कि आपको पता ही कि आपको जो एक्जाम होगा है, SSC, CHSL का, वो एक दिन में तो नहीं होता, ठीक है, 10-12 दिन में या फिर एक हफ़ते में, कई शिफ्टों में आपका एक्जाम चलता है, तो आपको एक्जाम पास करनी के एक ट्रिक बता देता हूँ, कि आपको हर एक शिफ्ट के उपर नजर रखनी है, मतलब, साइट पे जाना है, जो साइट आपको अपडेट देती है, कि आज ये प्रशन पूचे गए, आज ये प्रशन पूचे गए, उसमें से आप topic छांट लीजिए कि इस topic से प्रशन पूछे जा रहे हैं और जब तक आपका exam आपके पास नहीं आता है तब तक आप उन्हीं topic को जो है उन्हीं topic से related प्रशन पढ़ते जाईए क्योंकि आपने ये CGL Tire 1 के अंदर भी देखा होगा कि कैसे यदि एक अवार्ड से प्रशन पूछ लिया तो अगले shift में जो है उसी अवार्ड से प्रशन पूछेंगे लेकिन जैसे पहले में best film का पूछा था तो अगले में best director का पूछ लेंगे लेकिन अवार्ड के हाथ रहता था same रहता था which of the following is a greenhouse gas और a gas which can deplete the ozone layer ने में लेकिने से कौन सी greenhouse gas है जो ozone layer को पतला करती है तो वो है N2O nitrous oxide कौन सी है N2O देखें methane और N2O ये greenhouse gas है ये सबसे ज़्यादा ozone layer को effect करती है carbon dioxide से भी ज़्यादा effect इन दोनों गैस का होता है next है आपका which is the capital of Finland एक ये trend था पिछली बार 2016 में कि आपसे हर एक shift के अंदर country की capital पूछी जा रही थी क्या पता आपकी बार ये trend आजाए कि कि किसी जो है आपको country देखे उसकी क्या पता capital पूछने लग जाए और इनका ये ही होता है कि एक shift में जो ने पैटरन पूछ लिया है ये change दो नहीं करते हैं उसी shift में बार बार वही pattern रखते हैं अब जैसे पहली shift में पूछ लिया था Finland की capital पूछ लिया अगले में देश चेंज करतेंगे एक अजाकिस्तान करतेंगे जो विकिस्तान करतेंगे कुछ की उसकी capital पूछ लेते तो Finland की capital क्या है Helsinki Option 2 है इसका right answer और Finland की currency क्या है Euro Which city is located on the bank of the river Mula Mutha River Mula और Mutha के किनारे पर कौन सा चाहर है वो है पुने Option 4 है इसका right answer Basically Mula और Mutha दो river है जो आकर पुने में मिलती है Mula Mutha is a river in India formed by Confluence of Mula and Butha river in the city of कहां पर पुने में फिर ये मिल जाती है जहां कर किसमे भीमा river में और भीमा river के बाद ये किसमे जाकर मिलती है Krishna river में और फाइनली कहां पर खतम होती है जाकर Bay of Bengal में Ajaz Sastru was son of देखे ये प्रशन हम कितनी बार discuss कर चुके है ठीक है और इससे जुड़ो है मैं फैक्ट भी आपके साथ डिसकस कर चुका है जो हमने जी एस की वीडियो डिसकस की हुई है तो देखे अजास Sastru किसका बेटा था वो था Bimbi Sara का option 3 है इसका right answer और इससे एक जुड़ा ये भी प्रशन पूछ लिया जाता है ठीक है उसमें आप देख लीजिए विड पिक्चर्स और विग्ड में ने उसमें जो है डेस्क्रिप्शन आपको दे रखा है सारे इन्वेंशन के बारे में सो कंप्यूटर माउस का इन्वेंशन किस नहीं किया था डॉगलस एंजलवर्ट में option 3 है इसका right answer डॉगलस एंजलवर्ट नश states that internal energy is a function of state and the increase in the internal energy is equal to the sum of the heat supplied to the system and work done by the system यह किसकी definition यह पर लिखिया है first law of thermodynamics की option यह है इसका right answer first law of thermodynamics यह statement आपको clear हो जाएगी first law thermodynamics की जो equation होती है वो delta u वाली वो आप कर लिजए को उससे आपको यह statement clear हो जाएगी next आपका what is the direction of torque देखिये torque है क्या basically आपको यह पता होने चाहिए सबसे पहले देखिये push or pull यह क्या है linear force है क्या है linear force और torque इसी तरह क्या है rotational force होती है क्या होती है rotational force ठीक है so torque क्या direction होती है perpendicular to the direction of applied force यहां पे आप देख सकते हैं direction is perpendicular to both the radius from the axis and to the force next है आपका article 27 of Indian constitution freedom as to payment of the tax for promotion of any particular religion deals with देखिये article 12 से 35 तक क्या है fundamental right है तो इनके बीच में यह पढ़ता है तो of course इस इस अंसर क्या होगा fundamental rights of Indian citizen option 4 है इस का right answer article 31 C of the Indian constitution saving of laws giving effect to certain directive principles deals with देखिये पहली shift में तो आपसे पूछ लिया था article 27 अब दूसरी shift में आपसे पूछ लिया था article 31 C लेकिन अभी हमने देखा कि 12 से 35 क्या है आपके fundamental right है ठीक है तो यहाँ पर आप देख लिजिए option यह है आपका right answer fundamental right of Indian citizen who is author of Jaya अच्छा एक यह भी trending question थे यह थे आपसे एक shift में book का author पूछ लिया तो अगली shift में भी आपसे book का author पूछा जाएगा बट आपका नाम जो होगा book का वो अलग होगा ठीक है तो यहाँ पर देखे जया बुक के author कौन थे देवदत पतनायक option 2 है इसका right answer देवदत पतनायक चत्रपती शिवाजी टर्मिनस station was designed by चत्रपती शिवाजी टर्मिनस station को किस ने design किया था इसको design किया था Frederick William Stevens ने option एक है इसका right answer Frederick William Stevens which of these is not a UNESCO World Heritage Site लेकिए Ajanta Cave of Maharashtra ये भी UNESCO की World Heritage Site है Red for Delhi ये भी UNESCO की World Heritage Site है काजे रंगा वाइड लाइड सेंचरी असाम में है जो ये भी UNESCO की World Heritage Site के अंदर शुमार है जो Victoria Memorial है Kolkata का वो नहीं है option 3 है इसका right answer which organ does detoxification and produces chemicals needed for digestion तो देखिए कौन सा ऐसा organ है जो detoxification करता है और ऐसे chemical produce करता है जो आपके digestion में help करते हैं ये तो simple है काफी liver liver के बारे में हम आपको काफी बढ़ा चुका हूँ उसके function के बारे में ठीक है कौन-कौन से वो जो है क्रिया करता है काम उसके main function होते हैं वो भी मैं आपको पढ़ा चुका हूँ liver के बारे में so option 4 है इसका right answer liver एक और question है liver से जिड़ा हुआ यहाँ पे आप देख सकते हो कि liver जो होता है carbohydrate को कौन से रूप में store करके रखता है glycogen के रूप में ये मैं आप से इसलिए बता रहा हूँ कि ये प्रेशन काफी बार पूछा गया है SSC के अंदर next है आपका NaHCO3 NaHCO3 chemical formula होता है किसका baking soda होता है जिसे क्या बो ले जाता है sodium hydrogen carbonate क्या बो ले जाता है sodium hydrogen carbonate which of following element has the lowest melting point किसका सबसे lowest melting point होता है तो वो होता है hydrogen का hydrogen का melting point है वो है minus 252.9 degree option 2 है इसका right answer hydrogen देखे है hydrogen जिसका atomic number क्या होता है 1 होता है इसके discovery हुई थी 1766 में किसके दौारा Henry Cavendish के दौारा C programming language was developed by C programming language किसने developed किती C programming language developed किती Dennis Ritchie ने option 4 है इसका right answer Dennis Ritchie Which of these Indian music legends is the exponent of the instrument sitar निमलिक में से कौन सा विक्ती है जो sitar बचाने के लिए famous है तो उसका नाम है Ravi Shankar option 2 है इसका right answer तो यहाँ पर आप देखिए flute बजाने के जो बजाने वाले जो famous Indian musician है वो आपको पता होने चाहिए Hari Prasad Chorasya यह प्रसन काफी बार कुछा गया है Hari Prasad Chorasya से related ठीक है रगुनात सेथ राजेंदर कुलकरणी नीला एंड कुंजुमनी सिक्का माला चंदर शेकर राजेंदर प्रसन्न इसमें से जो important है वो है Hari Prasad Chorasya फिर है आपका सरोद वादक कौन है famous इंडिया के अमजद अली खान ये important है अलाओदीन खान हाफिज अली खान शारान रानी अली अकबर बिस्वाजीत रॉय अलाओदीन खान और अमजद अली खान ये दोनों ही important है तबला तबला प्लेयर है जो important famous इंडिया के वो है जाकिर हुसें ये आपको पता ही होगा शाफ़त एहमद खान अल्ला रखा खान स्वपन चौधरी सुखविंदर सिंह किशन महराज अन्नामलाय टाइगर रिजर्व इस इन विच स्टेट अन्नामलाय टाइगर रिजर्व कहां पर है ये है तमिल नाडू के अन्दर ओप्शन 3 है इसका राइट अन्सर देखें लगब चास के आज पास टाइगर रिजर्व हैं जैसे कि मैंने बताया था एक परशन आप से भी पूछ ले जा था है कि टाइगर जो इंडिया का टाइगर सेविंग प्रोग्राम था वो कब शुरू किया गया था 1973 में टाइगर कंजर्वेटिव कंजर्वेशन प्रोग्राम जो शुरू किया गया था 1973 में नेक्स्ट है आपका यहाँ पर देख लीजे इंपोर्टन टाइगर रिजर्व के बारे में मैंने आप यहाँ पर लिस्ट डाली है इंपोर्टन है बांदीपूर भी इंपोर्टन है जो पढ़ता है करनाटका के अंदर कॉर्बेट तो मोस्ट इंपोर्टन है उत्राखंड के अंदर है कानहा इंपोर्टन है अध्यपरदेश के अंदर है मानस भी important है जो असाम के अंदर है रन थमबोर भी important है आपका कहां पर है राजस्थान के अंदर है सिंपलि पाल अभी हमने पढ़ा था उडिशा के अंदर है सुन्दर्बन most important है वेस्ट बंगाल के अंदर है पहरियार भी काफी बार पूचा गया है केरला के अंदर है सरिस्का यह है राजस्थान के अंदर और भी important है ठीक है वो आप देख लीजिएगा यहाँ पर जो है मैंने 11 आपके साथ discuss किये है next है आपका which is the most economical method of removing solid matter from water simple है वो है sedimentation कि पानी को थोड़े देर के लिए छोड़ दीजिए जो hard substance होते हैं जो पानी में नहीं तैर सकते हो अपने आप ही क्या होंगे नीचे बैठ जाएंगे और उपर से आप जो है साफ पानी को अलग कर लो next है आपका हमायू टॉम इस लोकेटिड इन वह यह तो काफी simple question है कहां पर है डैली के अंदर किसने design किया था हमायू टॉम को हमायू टॉम को design किया था मिराक मिरजा ग्यास जो की एक Persian architect थे यह आपको पता होने चाहिए और किसने बनवाया था हमीदा बानू बेगम और कह सकते हैं बेगा बेगम ने next है आपका assembly line was invented by assembly line क्या होती है assembly line आपने देखा होगा car production में देखा होगा ठीक है car बनाते वक्त TV discovery channels पर आपने देखा होगा कि कैसे कैसे एक car जो है assembly line पर चलती जाती है उसमें जैसे station बना देते हैं एक दो तीन की पहले station पर इसमे टायर फिट किये जाएंगे दूसरे station पर इसमें चीशे फिट किया जाएंगे तीसे station में इंजन फिट किया जाएगा ऐसे तो यह क्या होती है assembly line होती है किसने invent की थी इसको किसने invent किया था ransom एली ओल्ड्स ने option 4 है इसका right answer instrument for measuring blueness of the sky or ocean is called कौन सा instrument यूज़ किया जाता है आसमान की निलता को मापने के लिए तो वह होता है sinometer option 3 है इसका right answer sinometer वो कुछ ऐसा दिखता है यहाँ पर आप देख सकते हो next है आपका ferard is unit of ferard किसकी unit होती है आपकी कैपिस्टेंस की option यह है इसका right answer कैपिस्टेंस तो unit भी आप जरूर कीजिएगा unit से भी आपसे प्रशन पुछा जाता है और यहाँ पर देखे लिस्ट मेंने डाली हुई है चलिए एक दो हम discuss कर लेते हैं इंपोर्टेंट वाली कपिस्टेंस का भी हमने पड़ा फेराड होती है ठीक है electrical conductivity most important है ohm per meter electric potential की क्या होती है वाल्ट force की newton energy की joule frequency की hertz heat की joule impulse की newton second illuminancy most important है illuminance की होती है lux inductance की होती है henry luminous flux की होती है lumen luminous intensity की होती है candela और भी most important है यहाँ पर वीडियो पाउस करके आप नोट कर लिए इन में से next है आपका under which article is the union public service commission of india established कौन से आर्टिकल के तहट से establish किया गया है आर्टिकल तिन सो पंद्रह के वेस्ट मिनिस्टर पार्लेमेंट सिस्टम वाज डेवलप्ड इन वेस्ट मिनिस्टर पार्लेमेंट सिस्टम कहां पर डेवलप हुआ था UK के अंदर United Kingdom Whose year Mike Tyson bite in professional boxing match in 1997 for the WBA heavyweight championship देखिए यह कैसा प्रसन है ठीक है यह हमने कहीं पढ़ा भी नहीं होगा किसी GK की book में भी नहीं होगा फिर भी इसको पूछ लिया गया है कि Mike Tyson ने इसके कान पर bite किया था जो मैच हुआ था heavyweight championship का 1997 में बॉक्सिंग का तो उसका नाम था Evender Holyfield Evender Holyfield के कान पर उनने bite किया था जिसे bite fight के नाम से भी जाना जाता उस match को ठीक है जो हुआ था 28 जून 1997 को Who is the author of India 2020 a vision for the new millennium देखे मैंने आपको बताया था यदि बुक पूछ लिए जाती है एक shift के अंदर तो दूसरी फुक में भी वही pattern रहेगा बस बुक का नाम अलग हो जाएगा अब इसमें पूछ लिया है इंडिया 2020 a vision for the new millennium पिछली shift में था जया बुक किस ने लिखी ठीक है इसमें है इंडिया 2020 a vision for the new millennium ये लिखी थी हमारे former president श्री एपीजे अब्दुल कलाम ने option एक है इसका right answer cdm guajawa is the scientific name of किसका scientific name होता है देखे फिर मैं आपको बता देखा हूँ scientific name ये एक shift में पूछ लिया तो अगली shift में भी scientific name पूछेगा ठीक है ये होता है guava अम्रूद यहां पर important में ने 12 लिखे है man जैसे हम homo sapien बोलते है cat का phallus domestica frog का rana tigrina dog का canis familiaris cow का boss indicus mango का magnifera indica important है wheat का important है tritcum astivium gram का scissor artynium यहां पर important है ये 12 को इटल इंको आप note कर लिजेगा next है आपका in which year rbi was nationalized rbi bank को कब nationalized किया गया था यह आप सभी को पता है वर्ष उन्नी सो उन्चास में इसको nationalized किया गया था और पहला और शुरू कब हुआ था rbi bank यह भी पूछ सकता है एक अप्राइल 1935 को ओटावा is the capital of capital city of देखिए मैं क्या बताया था कि पहली shift में उसने पूछा था फिन्लैंड की capital अब दूसरी shift में फिर वो जो है पूछ रहा है आपसे capital किसकी ओटावा की ओटावा किसकी capital है यह पूछ रहा है ओटावा किसकी capital है कैनेडा की यह हम सब को पता है option 3 है इसका राइडन अंसर कैनेडा which drug is used as a blood thinner कौन से drug को यहाँ पर use किया जाता है blood thinner यानि कि blood को पतला करने के लिए तो वो है warfaring warfaring जो है blood thinner के रूप में use किया जाता है used as an anti-coagulant और जिसे use किया जाता है blood clots को treat करने के लिए which world heritage site is built on the right bank of Yamuna river तो यह तो सभी को पता है वो है ताजमहल ताजमहल के architect आप बता सकते हैं कौन थे ताजमहल के architect तो लिख लिए यह भी आप ताजमहल के architect से जो वो थे उस्ताद एहमद लाहोरी और उस्ताद इसा इसके बारे में एक important fact यह है कि एक हजार हाती और बाइस हजार worker were used in its construction which took over 20 years 20 साल लगे थे इसको बनाने में C.V. Raman won Nobel Prize for which category? C.V. Raman को Nobel Prize मिला था कौन सी केटेगरी में? तोने मिला था Physics के लिए कब मिला थोने यह Nobel Prize वर्ष 1930 में? किसी की contribution के लिए for his work on the scattering of light and for the discovery of the effect next है आपका चलिए यह भी हम discuss कर लेते हैं कि कौन कौन से इंडियन से इंजिने Nobel Prize मिल चुका है कि मैं आपको पहले भी discuss कर चुका हूँ complete description के साथ यहाँ पर हम थोड़ा सा एक बार revise कर लेते हैं रविंदर नाट्य गोर को मिला था वर्ष 1913 में सीवी रवन को मिला था Physics के लिए वर्ष 1930 में मदर ईटैरे से को मिला था Nobel Prize वर्ष 1979 में Peace Prize उनको मिला था अमरते से इनको मिला था Economics का Nobel Prize वर्ष 1998 में और Keylaz सिथ्यारती को मिला है Nobel Peace Prize वर्ष 2014 ठीक है next है आपका which of following disease is caused due to the deficiency of protein protein की कमी से कौन सा रोग हो जाता है disease, vitamin की कमी से ठीक है या फिर जो भी और आपके important minerals होते हैं उनकी कमी से जरोग होते हैं इसके उपर मैंने complete video बना रखी है ठीक है वो आप देख लीजे most important है आपके लिए तो वो है क्वाशी और कर option 2 है इसका right answer क्वाशी और कर a dash is a species of plant that is adapted to survive in an environment with a little liquid water कौन सी species है plant की जो survive करती है उस environment में जिसमें क्या होता है little liquid water होता है तो वो है आपकी zero fight option 1 है इसका right answer zero fight how many types of teeth are there in human humans के अंदर कितने type के teeth होते है 4 type के teeth होते है option 1 है इसका right answer which of following element has the lowest melting point निमिलिक में किसका lowest melting point होता है वो है neon का neon का lowest melting point है जो होता है 246 degree minus 246 degree atomic number of each of the following elements is greater than that of silicon लिए निमिलिक में से किसका atomic number है element का ज्यादा होता है silicon से तो हो है sulfur how many gigabyte is equal to one petabyte देखे एक हजार चौबिस जीवी का एक टेराबाइट होता है और एक हजार चौबिस टीवी का one petabyte होता है तो यहाँ पर one petabyte किसके बराबर हुआ एक हजार चौबिस इंतू एक हजार चौबिस जीवी के ठीक है यहाँ पर option four है इसका right answer air has maximum proportion of which inert gas कौन सी inert gas का maximum proportion होता है air के अंदर तो वो है argon option three है इसका right answer inert gas जिनकी reactivity क्या होती है काफी लो होती है who put forward the theory of continental drift in 1950 continental drift theory in 1915 में किसने इसको सामनी रखा था उस रखा था Alfred Wegener option three है इसका right answer Alfred Wegener rainfall due to upward moment of air caused by convergence of cloud air masses against warm air masses is cold as यह हम कर चुके हैं इसे हम बोलते हैं frontal rainfall frontal rainfall geographic की क्लास में हम यह कर चुके हैं next है आपका what is the distance from the center of the earth to the center of the moon called यहां पर आप देख सकते हैं उसे बोला जाता है orbital radius of the moon इस diagram में आप साफ देख सकते हैं यहां इस center से लेके और इसके इस center तब का जो distance से बीच का article 20 of Indian constitution protection in respect of conviction for offences deals with जैसा मने पड़ा था पीछे भी में आपको बताया था भी तो इस में आएगा fundamental right of Indian citizen option एक है इसका right answer dash is a drug or substance that make you feel relaxed and makes your body work and react more slowly तो कौन सा substance sorry कौन सा drug है जो यह करता है या फिर कौन सा substance है जो यह काम करता है जो आपको relax feel करवाता है और आपकी body को ऐसा बना देता है कि आप जो react करते हैं और जो work करते हैं उसको क्या कर देते हैं बिल्कुल slow कर देता है यह काम होता है डिप्रेसेंट का option 4 है इसका right answer डिप्रेसेंट तो यह थे आपके important question जो आप से SSE CHSL 2016 के exam में पूछे गए थे अगला वीडियो भी मैं जल्द आपके लिए लेकर आऊँगा so thank you for watching this video और अपने topic मुझे बताना मत भुलिए यदि आप CHSL की थियारी कर रहे हैं तो comment box में topic के नाम जरूर comment कीजिए ताकि मैं अगली वीडियो वही लेकर आऊँगा धेकं अगलते局 मैं जब में एक दिए